Everyone welcome back to my channel मैं हूँ मौसमी और आप लोग देख रहे हो माय लाइफ माय जर्नी तो आज है सैटरडे और अभी सुबह का टाइम हो रहा था, अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। और तो आज मैं आप लोगों के साथ kitchen cleaning routine and kitchen tour share करने वाली हूँ। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो चलिए वीडियो को देखते रहिए और एंजॉय करते रहिए।
यहाँ पर देखिए किचन क्लीनिंग का काम ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। तो सबसे पहले जो काम करना है वो है काउंटर टॉप के ऊपर जितने सारे सामान आप लोग देख रहे हो वो मैं डाइनिंग पे रख के आऊँगी और पूरा किचन को अभी मुझे खाली करना है। तो चलिए फटाफट पूरा किचन को खाली करते हैं। किचन काउंटर को पूरा अच्छे से खाली करने के बाद मैं जितने भी सारे सामान थे डाइनिंग टेबल पे रख के आई हूँ। और इधर देखिए आज ये बर्तन स्टैंड भी मुझे क्लीन करना है, तो इसके लिए इसके अंदर जितने सारे बर्तन वगैरह है, प्लेट्स है, वो मैं धीरे धीरे नीचे रख रही हूँ, क्योंकि ये प्लेट्स वगैरह जो है ना आप लोग देख रहे हो ये टूटने का बहुत ही डर है, इसलिए धीरे धीरे मैं इसे रखूँगी। और ये जो जितने सारे बर्तन देख रहे हो ये भी क्लीन करना है। वाला स्टैंड मैं पूरा खाली करके आ गई हूँ। और ये स्टैंड जो आप लोग देख रहे हो ना, सॉरी स्टैंड नहीं, ये रैक जो आप लोग देख रहे हो ना, ये मेरा गैस के साइड में ही कॉर्नर में रहता है, तो वही मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। वैसे मैं मैं इसे पोंछती हूँ बट आज बहुत ही अच्छे से डीप क्लीन कर रही हूँ, धो वॉश कर रही हूँ। और इधर देखिए वो जब तक हमारा सूख रहे हैं तो इधर मैं पूरा किचन को भी अच्छे से क्लीन कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं जो जितने सारे मकड़ी के जाले थे वो क्लीन कर रही हूँ। और वैसे दो तीन दिन पहले ही मैं किया था, जब मेरा चिमनी सर्विसिंग के लिए आया था ना, वो उस दिन ही किया था। बट अभी जब मैं किचन को डीप क्लीन कर रही हूँ तो और एक बार मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी। और यहाँ पर देखिए विंडो के साइड में ना थोड़ा सा मकड़ी का जाला हो गया था, तो वही मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। और ये सब क्लीन करने के बाद ना पूरा ये वो स्लैब को जो है पोंछना है। तो पूरा किचन में मेरा मकड़ी का जितना भी चला था वो अच्छे से क्लीन करना हो गया है। और अभी देखिए मैं ये पूरा वॉल को पोछा लगाऊंगी, पोंछ लूँगी अच्छे से। ये जो खाना बनाने के टाइम में ऑयल का छींटा हो जाते हैं ना पूरा वॉल पे, तो वही मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। वैसे तो मैं डेली क्लीन करती हूँ, बट ये ऊपर वाला जो वॉल है ना वो मैं नहीं क्लीन करती हूँ, डेली कर पाती हूँ, तो इसीलिए ये सब क्लीन करूँगी। और ये क्लीन करने के लिए ना मैं थोड़ा सा गर्म पानी में डिटर्जेंट पाउडर, खाने वाला सोडा और उसके साथ लेमन ऐड किया था। इससे क्या होता है, ऑयल का जो चीट होता है ना, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और जिसको हम लोग बंगाली में बोलते हैं ना, तेल चीट, वही अच्छे से निकाल जाते हैं। और अभी देखिए, ये वॉल को भी मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। उस दिन ये चिमनी का जो पाइप चेंज कर रहा था ना तो थोड़ा सा गंदा हो गया था तो वही मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। और ये क्लीन करने के साथ साथ मैं वाटर प्यूरीफायर के ऊपर जो गंदे हो गया था बहुत ही तो वो भी अच्छे से क्लीन करूँगी। और डीप क्लीन तो वैसे डेली डेली नहीं कर पाते हम तो महीने में एक बार करती हूँ, बहुत ही अच्छे से डीप क्लीन करती हूँ। और ये जो वाटर मैं बनाई थी ना, इससे बहुत ही अच्छे से ये तेल ऑयल का जो छींटा वगैरह होते हैं ना, निकल जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर क्लीन कर लेती हूँ, फिर बातें करती हूँ। कैबिनेट को भी मैं अच्छे से क्लीन कर लिया है और ये कांच का है तो कॉलिन से ही साफ़ करना पड़ता है। इसको मैं अच्छे से क्लीन करने के बाद यहाँ पर देखिए विंडो को भी अच्छे से क्लीन कर लूँगी कॉलिन से। और वो जो कैबिनेट है ना, वो स्पेशली मैं डिनर सेट और जो कांच का ग्लास वगैरह और कप्स रहते हैं वो रखती हूँ। हे गाइस तो विंडो मेरा क्लीन करना हो गया था और अभी देखिए मैं गैस ओवन को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ और इसको मैं थ्री टाइम क्लीन करती हूँ। आप लोगों को पता ही है, एक बार सुबह उठ के करती हूँ और एक बार लंच पकाने के बाद और डिनर के बाद करती हूँ और ये गैस ओवन को अच्छे से क्लीन करने के बाद मैं स्लैब को क्लीन कर रही हूँ और ये गैस ओवन का ऊपर का वॉल आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा क्लीन हुआ है और कितना अच्छा लग रहा है, आप लोग देख ही सकते हो। और ये जो वाटर मैं बनाई थी ना, बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छे से ऑयल का जो छींटा वगैरह होते हैं ना, वो क्लीन हो जाते हैं। आप लोग ज़रूर देखिएगा घर पे बना के वार्म वाटर के साथ डिटर्जेंट पाउडर थोड़ा सा और खाने वाला सोडा और लेमन दे के बहुत ही अच्छे से क्लीन होता है। और अभी देखिए मैं स्लैब को अच्छे से क्लीन करने के बाद सिंक को भी क्लीन कर लिया है और सिंक को क्लीन करने के बाद मैं फ्लोर को क्लीन कर रही हूँ और झाड़ू मैं पहले ही लगा चुकी हूँ पोछा हे गाइस किचन काउंटर तो मेरा क्लीन करना हो गया है और अभी मैं किचन कैबिनेट को क्लीन कर रही हूँ अच्छे से और यहाँ पर देखिए मैं फर्स्ट कैबिनेट को क्लीन कर रही हूँ और कि ये कैबिनेट जो आप लोग देख रहे हो ना, ये हम लोग इस घर में जब आए थे तब भी बनाए थे, वैसे ये नॉन मॉड्यूलर किचन ही है। तो नीचे स्लैब में पूरा खाली था तो हम लोग ऐसे ही बना दिया है। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट कैबिनेट मेरा क्लीन करना हो गया है और फर्स्ट कैबिनेट के अंदर मैं रखती हूँ राइस और एक्स्ट्रा जो लंच बॉक्स होते हैं ना वो सब और नॉन स्टिक कुकर सेट और ये सब हंडी पतीला ये सब रहता है जब, जो ज़्यादा यूज़ नहीं होता है कभी कभी मैं यूज़ करती हूँ, घर पे कोई गेस्ट आए तो। और यहाँ पर देखिए ये सेकंड सेकंड कैबिनेट में क्लीन कर रही हूँ और इसके अंदर दो ठो दो ठो करके रैक बनाया हुआ है। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा बर्तन है और उसके साथ जो मूंग दाल, मसूर दाल, मटर दाल और चना ये सब जो मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ वही सब रखती हूँ। और फर्स्ट रैक तो क्लीन करना हो गया है और सेकंड वाला मैं क्लीन कर रही हूँ और इसके अंदर मैं रखती हूँ एक्स्ट्रा जो टिफिन बॉक्सेस होते हैं ना वही सब और कुछ कंटेनर भी है खाली और ये हॉटपॉट भी मैं रखती हूँ इसके अंदर और उसके नीचे है आलू प्याज ये सब रखती हूँ और ये जो ये कैबिनेट है ना, इसके अंदर मैं वॉल स्टिकर भी लगाई हुई हूँ जो रैक है तो आप लोगों को वो दिखाना शायद मैं भूल गई हूँ और मैं जो मैं जो भी ये वॉल स्टिकर लगाई थी तो मैं ब्लॉग नहीं बनाती थी तो इसीलिए आप लोगों के साथ नहीं शेयर की हूँ। ये वॉलपेपर, वॉल स्टिकर जो है ना बहुत ही अच्छा है, वाटर प्रूफ है तो एक बार पोछा लगाने से ही बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेकंड कैबिनेट जो है मेरा अच्छे से क्लीन करने के बाद जहाँ पर मेरा कंटेनर था वो रखती हूँ और यहाँ पर थर्ड कैबिनेट को मैं क्लीन कर रही हूँ और इसके अंदर मैं रखती हूँ ये जो एक्स्ट्रा मसाला वगैरह होते हैं ना वही सब क्योंकि जो मसाला मेरा डेली यूज़ का होते हैं वो तो मैं मसालादानी में रखती हूँ बट उससे भी ज़्यादा जब हो जाते हैं तब मैं इस कंटेनर में रखती हूँ स्टोर करके तो ये सब मैं उसके ऊपर में रखती हूँ और उसके साथ ये रोटी बनाने के लिए चाकी बेलन और ये तवा रहता है और उसके साथ उसके नीचे है कुछ और भी एक्स्ट्रा कुछ ये कंटेनर वगैरह और हॉटपॉट ये सब मैं रखती हूँ। तो चलिए ये थर्ड कैबिनेट क्लीन करने के बाद मैं मेरा जो लास्ट कैबिनेट है वो भी क्लीन कर लूँगी। आप लोग देखते रहिए और साथ में रहिए।
गाइस तो मेरा किचन क्लीनिंग कंप्लीट हो गया है और अभी चलिए मैं आप लोगों को एक बार मेरे kitchentour कराती हूँ। वैसे तो आप लोगों को पता ही है मेरा किचन कैसा है, तो आप लोग डेली मेरे ब्लॉग में देखते हो, फिर भी मैं एक बार दिखाती हूँ आप लोगों को। आई होप कि अच्छा लगेगा। तो चलिए आप लोगों को फटाफट एक बार।
तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। डोर में एंटर करने के बाद ही लेफ्ट में आप लोगों को मिलेगा मेरा माइक्रोवेव और उसके पास है चॉपिंग बोर्ड और माइक्रोवेव के ऊपर है एक आर्टिफिशियल फ्लावर जिसका कलर मुझे बहुत ही पसंद है, पर्पल है। तो इसका जो आ, मतलब माइक्रोवेव के ऊपर मैं कभी-कभी फ्रूट्स वगैरह भी रखती हूँ और कभी फ्लावर भी रखती हूँ जो मुझे पसंद है। और इसके जस्ट ऊपर ही है एक कैबिनेट और जो मैं स्पेशली ये डिनर सेट और माइक्रोवेव का माइक्रोवेव बोल रखने के लिए बनाई थी। तो क्या क्या है बता देती हूँ। नीचे है डिनर सेट और ऊपर है माइक्रोवेव का बोल और एक जूसर भी है और उसके साथ कप प्लेट ये सब है। और उसके बाद है किचन चिमनी और चिमनी के ही नीचे है मेरा गैस ओवन। तो डेली आप लोग मेरे ब्लॉग में देखे होंगे ये गैस ओवन को। और उसके जस्ट बाद ही है एक बकेट जिसके अंदर मैं नाइफ रखती हूँ और उसके साथ पिलर है और गैस बर्नर है ये सब। और उसके बाद है एक रैक जिसके अंदर मैं जो जो मुझे सामान डेली चाहिए होता है मैं रखती हूँ। तो क्या क्या है चलिए आप लोगों को मैं एक बार बता देती हूँ। इसके ऊपर में है जो है चीनी है, चाय पत्ता है, च्यवनप्राश और उसके साथ ड्राई फ्रूट्स है, सॉस और मेरे बेटों के लिए बॉर्नविटा ये सब मैं रखती हूँ। और ये नीचे वाला मैं रैक में मैं डेली जो मसाला यूज़ करती हूँ वो रखती हूँ। और खड़ा गरम मसाला है, उसके साथ सल्ट है, ऑयल है, ये सब। और उसके जस्ट नीचे ही है कप जो मैं डेली यूज़ करती हूँ। तो जो जो सामान मुझे चाहिए तो यहाँ पर मैं रख देती हूँ। और उसके बाद में है एक बड़ा वाला विंडो, जो विंडो पे मैं एक मनी प्लांट लगा के रखी हूँ। और ग्रीनरी तो मुझे बहुत ही पसंद है, आप लोगों को पता ही है। और उसके बाद है एक सोप और स्कॉच ब्राइट का पैड, ये सब मैं रखती हूँ बर्तन धोने के लिए जो जो चाहिए। और नीचे है बर्तन रखते वाला टोकरी, जो डेली यूज़ का बर्तन होते हैं ना, धोने के बाद मैं रखती हूँ। और इसके पास ही है मेरा water purifier R O plus U V और इसका जस्ट नीचे ही है मेरा सिंक। और ये सिंक पे मैं डेली बर्तन भी धोती हूँ। और यहाँ पर देखिए इसके जस्ट बाद में ही है मेरा ये बर्तन रखने वाला स्टैंड। और ये बर्तन रखने वाला स्टैंड के अंदर आप लोगों को बहुत सारे बर्तन दिख रहा होगा, बट ये ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है, घर पे कोई गेस्ट आए तब भी यूज़ होता है, नहीं तो हम तो घर पे सिर्फ़ तीन ही हैं। तो इसलिए ऐसे इतना सारा बर्तन यूज़ नहीं होता है। और ये नीचे मैं आप लोगों को दिखा रही थी, ये वो एक वाटर वॉल स्टिकर है जो मैं लगाई हुई हूँ, थोड़ा सा जगह ख़राब हो गया था। तो ये है मेरा किचन का फाइनल लुक। तो आप लोगों को कैसा लगा है ज़रूर कमेंट करके बताना, और अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye, take care, see you soon.